अब हम मौजूद है उत्तर परदेश के पढ़ रहोना में और मेरे बगल में जो लड़की को आप देख रहे हैं बलकि ये लड़की नहीं एक लड़का है और ये लड़का से लड़की कैसे बना इसके जीवन के बारे में हम आपको बताने का प्रयास करेंगे और इसे लड़का से लड़की बन गई हैं क्या नाम है अपका मेरा नाम नसीब है पहले तो सब दर्शक को मेरा नमस्ति ये जो जीवन आप जी रहे हैं आप एक लड़का थी और लड़की कैसे बन गई वो तो समय की बात है जब इंसान कहता है ना कि जब मुसिबत पड़ता है तो इंसान को कुछ भी करना पड़ता है तो मेरा एक ऐसे बुरा समय था तो मुझे और कुछ नहीं दिखा वैसे तो मेरे जिन्दगी पहले कुछ और थी मेरा सपना कुछ और था जब आठवी में पढ़ते थे हम तो तो उस समय ऐसा नहीं था जब देरे घर पे मजबुरिया बढ पड़ती गए तब मुझे कुछ लोगों ने बोला कि यह करो वो करो यहां जाओ वहां जाओ मैंने एलेक्टिशन का भी काम मैंने सीखा था पड़ाओना में दो महीना तक मैंने काम किया वहां पे मुझे अच्छा नहीं लगा क्योंकि कभी-कभी भाड़ा नहीं देता था और 7-8 किलोमीटर पड़ता था मेरे घर से आने जाने का और उसके बासे मैंने अपने जो लड़का वाला मेरा जिंदगी था उस उमर में एक बार हमने गुजरात भी देखा है गुजरात में अपने पापा की साथ हमने रहा है वहां जब हम दस्वी में पड़ते थे तब व मेरे पापा गाड़ी चलाते थे और वो समय मेरा अलग था लेकिन जब जब मेरे पापा का जब बीमारी चालू हुआ जब मेरे पापा बहुत ज़्यादा बीमार पड़ गया और उनको ब्लट कैंसर की सिकायत आ गई मेरे पापा चार साल पांच साल कैसे गुजारे घर पे कैसे रहे कैसी मुसीबत हम लोग के ऊपर पड़ी यह तो हम लोग जानते अब उतना तो बता नहीं पाएंगे जितना मैंने जेला है तो वो समय ऐसा था हम लोग के लिए कि कभी-कभी खाने के लिए नहीं आता आस पा बीता हुआ कल तो हमेशा याद रहता है क्या मतलब आपको क्या मजबूरी पड़ी कि आप एक अच्छे खसे नौकडी भी करते थे 12,000 आपकी सेलरी भी हुआ करती थी आप एक लड़के थे तो लड़की से क्या ऐसी मजबूरी आई कि लड़के से अपने लड़की का भेस भाताने था घर पे भी ऑल्दें बाहर रेते थे तो हम लोग लोग लेके रहते थे तो घर मेरी एक जिस्टर थे जिसनकी अभी साधी नहीं हूई थे घॉइंड को से सब्सक्रेशन mix कर दे नहीं छोपढ़ाई गया मेरा पढ़ाई चुटा मेरे भाई कर पढ़ाई च्षो कुछ लोग मेरे से बोले डांस करते हो तो यहां जा कि डांस करो वहां डांस करो पैसा मिलेगा तो दीरे-दीरे मैंने घर से पापा से मेरे पापा तो कभी मुझे जाने नहीं देते थे कि यहां जाओ वहां जाओ यह करो वह करो नहीं कभी प्रेसर मेरे पापा नहीं डाले है की जाओ मेहनत का काम करो, यह करो, वो करो, लेकिन घर पे पैसे की वज़े से हालाद देखे, मजबूरी देखे, मैंने कदम उठाया, जूट बोलके जाते थे, बटर्डे पार्टी में जा रहा है, तो दोस्त की वहाँ जा रहा है, तो यह है, वह है, और चुपके-चुपके स किसी पार्टी में नाच में ड्रामा में ऐसे जाते थे डांस्रोंस करने के लिए रूपर तो वहां सो 200-300 रुप्या मिलता था एक ऐसा समय था कि मुझे 150 रुपर पर इंसान बुलाता था तीन दीन काम करा एक तीन 50 100 और इसे देता था तो तो आने जाने में भड़ा किराय में खतम हो जाता था मेरा बजता वहीं सो दोस रुपए था उसके लाते थे पापा को इसी में दावाई भी था अब कैसे मैंज किए वो तो समय जो बीच गया वह तो समय भीती गया चाहत एक बात में पूछना चाहूँ तो सिर्फ मेरे घर वाले मुझे सपोर्ट किया है और बाहरों का कहना था कि इनका लड़का यह कर रहा है वो कर मेरे घर वालों को चढ़ाना भड़काना मेरे पापा से असब्द बोलना कभी-कभी ऐसा होता था कि मेरे पापा कभी-कभी गुस्सा हो जाते थे कि यह काम मत करो लेकिन ऐसा कुछ नहीं जब दीरे-दीरे वो लोग जान गए कि चलो कुछ भी कर रहा है घर चला रहा है पापा को देख रहा है सब कुछ करने लगा यहां तक की दीरे-दीरे काम करते करते छोटे भाई को पढ़ाना भी श्टार्ट कर दिया अपनी बहन की साधी भी कर दिये और दीरे-धीरे घर पे मेरे पापा की बीमारी में जितना करजना था लंसम आठ لाक रुप्या करजना था वह मैंने दीरे-दीरे इसी काम से मैंने चुकता भी कर दिया अज किसी का भी करज नहीं लगता है कि आप की आप डांस करके भी आपको बहुत अच्छा लगता है मुझे डांस करना डांस वैसे तो मेरे नजर में गंदा नहीं है क्योंकि हम वैसा करते नहीं है और बाकी और लोग सोचते हैं वो अलग की बात है लोग क्या सोचते हैं लोग तो अपने बारे में भी सही नहीं सोचते हैं तो दूसरे के बारे में इ इसके पीछे की कारण तो वैसे तो क्या बताया है मतलब तैसे अपने इस लड़की वाले सांचे में अपने अपको ढालने वह तो समय बदला हम बदल गए बाकी और आप लोग देखी रहा है मुझे अब इसी सकल में आप सुकून है आपका खुश है अब जी आभी तो अच्छा है लेकिन ऐसा यह भी कभी कभी इस इस लाइप में भी आजीव लगता है लेकिन फिर घर की मजबूरी देखते हैं तो हिमत आता है कि नहीं मुझे करना चाहिए यह करना चाहिए फिर सोचते हैं कि फिर अपने आपको बदलें फिर ऐसा बदले तो आप तो जो बदल गया वो तो फिर बदल नहीं सकता है अब लड़का वाला रूप में लेना चाहते है नहीं अब इसी रूप में इसी रूप मे भले कोई एक्सेप्ट करें या ना करें वैसे तो धीर दी रिलेशन वाले भी हम से छूटते गए कोई जितने भी मेरी रिलेशन वाले तो आप लड़के से लड़की वाला रूप जब लिए तो आपके जो रिलेशन के लोग हो रहा है हम लोग नहीं आएंगे घर पे तो यह नहीं कुछ लोग आते भी मेरे घर पे जब तक मेरे पापा थे न्यक्तिम पापा समय पसको पेसा ते róले वाले संब्ध बनाया रखे musky R thereाay पहले नहीं नहीं रिस्ता था जब्प तक मजबूरी तर रिस्ता नहीं अब मजबूरी timing Qtam अब दीरे दीरे सबसे बाते चीते होना चालो हो गया लेकिन वैसे तो हम कहीं रिलेशन में जाते नहीं है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि वहां पर जाए साथ मुझे अच्छा लगे घूमना जिसके सपना होता है कि मामा घर जाके रहें बुबा घर जाके रहें यहां रहें तो पिछे मरता तो समझ में आता हर वो चीच पर मरता है जो उसको दिखता है मतलब मैंने देखocalypse को भी देखा है जिन्होंने बहुत से लड़कें से प्यार किया, मतलब हार एक चीज अपना बारबात किया, हार एक चीज फिर भी उन लोग को धोखा मिला, तो हम यह सोचे हैं, जब हम देख रहे हैं, खोद हो इनसान ठोकर खा रहा है, तो मुझे क्या मतलब है? जुब्स आपके मनमें उमंग नहीं जगा कि हमारा भी कोई हमसफरार अधुर तो मैंने अपनी जिन्दिकी में कभी नहीं सोचा, क्योंकि मैंने इतना प्यारा अपने फैमिली वालों से किया है, क coff ऑ़ने कि अपको प्यार नहीं चाहिए कि बुरे समय में जो इंसान पूछता है वो इंसान अच्छा होता है जो अच्छे समय पूछता है वो इंसान नहीं अच्छा होता है चलिए यह देखिए कि कहीं नसीब से इनका चाहत बनने का जो सफर था इन्होंने अपने ब्यां किया